नमस्कार मैं आपका दोस्त इंजिनियर प्रभात कुमार सिंग निरला कंस्ट्रक्शन यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तो आज की इस वीडियो में में आप लोग को एक बन रहे संदार घर का डिजाइन दिखाऊंगा बहुत ही अच्छे ढंग से इस घर को बनेया जा रहा है पार्ट वाइस में आपको दिखाऊंगा अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो आप अपने घर के लिए बहुत सारा आइडिया इस घर के डिजाइन को देखते हुए लगा सकते हैं चलिए पार्ट वाइस देखते हैं किस घर को किस तरीका से बनेया जा रहा है मैं उधर भी आपको दिखाऊंगा लेकिन उससे पहले इस घर का एक जो खिरकी है उसके बार में बताना चाहता हूं क्योंकि यह खिरकी है वो अद्भूत है कुछ अलग टाइप से यहां पर काम करने का कोशिस किया गया है चलिए थोरा नजदिक लेजाकर दिखाता हूं यह देखे चार फिट बाई चार फिट का विंडो है बॉक्स नुमा डिजाइन तो आप लोग ने बहुत सारा घर में देखा होगा लेकिन यहां पर जो बॉक्स पनाया गया है वो तिर्फ तीन तर तरीका से बने गया उपर से स्लोप डिजाइन के साथ साथ आप देखेंगे कि कुछ नया यहां पर करने का कोशिस किया गया दोस्तों आप इस दोनों खिर्किये से आइडिया ले सकते हैं अगर आपका घर में नीचे वाला तल्ला और उपर वाला तल्ला में आप एक करकार कोलम का इस्तेमाल किया गया है 10 17 डाया का और यहांबर देखेंगे तो आरक सिप्का भी इस्तेमाल किया गया है किसी भी साईच की घर में आप इस तरिक हां जो डिजाइन ने से विडियो को पुरा देखे उपर में आपको कुछ नया सीज दिखाने वाला हूँ इस घर के बारे में यहां पर देख सकते हैं कि स्लोप डिजाइन का छज्जा का इस्तेमाल किया गया है लगबग डेर फीट का यहां पर रखा गया है और जो इसे सपोर्ट के लिए देखेंग मैं अलका जूम करका दिखाऊंगा आगे तो यह देखिए जो केंटी लिवर आप बीम देख रहे हैं और केंटी लिवर स्लेप देख रहे हैं तो कभी भी आप छज्जा बाहर निकला है तो उसके नीचे में आपको बीम जरूर दिलवाना चाहिए तो यह तो दोस्तों बात बाहर निकले हुए छज्जा का अब उसके ऊपर चलते हैं तो आप देखेंगे कि यह जो डिजाइन बनाया गया है स्कॉाइर सिप में और इससे भी इंट की मदस नहीं बने आ गया है यह देख सकते हैं बड़ा स्कॉार है फिर उसकी नीचे में छोटा स्कॉार है तो आप तो तीन इंची का दिवाल चोरवाते हुए उसे बाहर निकालते हुए इस तरीका का जो डिजाइन उसे बनवा सकते हैं मैं आलका जूम करके आपको दिखा रहता हूँ जो इंटा का सबते पतला वाला हिस्सा रहता है उसी से आप इस तरीका का कोर वाला डिजाइन बनवा स घर के छत में भी कुछ नया करने का कोशिस किया गया है मैं अभी आपको दिखाऊंगा यह देख सकते हैं जो उपर इसके जो छत का काम है उसे आप देखिए कि बिल्कुल खाली छोड़ा गया है यहां पर बहुत ही अच्छे ढंग से बिल्कुल नया डिजाइन फ्रेश डिज स्लोप डिजाइन का छट्जा को ही निकालते हुए इस घर को बने आजारा इधर का जो खिर्की का देखा जाया तो बॉक्ष नूमा डिजाइन का ही खिर्की है और यह देखिए उपर में बिल्कुल खाली है सिर्फ छट्जा आपको निकला हुए दिखाई देर हमें अभी आपको दूर से दिखाऊंगा तो और भी चीजी आपके लिए क्लियर हो जाएंगी साइड व्यू का बात किया जाए तो देख सकते हैं एक खिर्की जो आप लोग ने बाहर की तरफ देखा था सामने की तरफ उसे ही साइड की तरफ ही लगाया गया है नीचे से उपर वाला दोनों खिर्की को जोड़ते हुए इस डिजाइन को बनाया गया है कलर के बाद काफी अच्छा रिजल्ट आपको यहां भी देखने को मिलेगा तो देख लीजे यहां पर निकाला गया है और कुछ इस तरीका का इसका फ्रंट भीव है मैं नीचे से उपर तक एक बार दिख को रा गया है बाद में आपको कुछ नया चीजें बहुत ही जल्द आप लोग के लिए में लाने वाला हूं तो उमीध है हर वीडियो के तरह इट्स वीडियो से भी कुछ नया चीज चीज सिखने को जरुर मिला होगा तो आपको किया जाए घर का चोराई का तो लबक 40 feet का front elevation इस घर के लिए बनेया जा रहा है और आने वोला दिन में जब color हो जागा तो फिर मैं आप locally वीडियो डाल दूँगा description box में link दे दूँगा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करें डेली बेसिस पर नया घर का डिजाइन देखने के लिए धन्यवाद